प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बने हफ्ता होने को आया है, मगर मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर कोई भी सुगबुगाहट नजर नहीं आ रही। फिलहाल कांग्रेस हनीमून पीरियड के दौरान दिल्ली होते हुए भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी का साथ देने के लिए पहुँची हुई है और अब सभी विधायक भारत जोड़ो यात्रा से सीधा हिमाचल प्रदेश का रुख करेंगे, तो वहीं सुखविंदर सिंह सुक्खू दिल्ली में ही मंत्रियों के नाम को फाइनल कर आगे की रणनीति बनाएँगे। सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि शीतकालीन सत्र के बाद ही मंत्रिमंडल का गठन होगा, लेकिन उससे पहले नामों पर मुहर लगाना जरूरी है। खैर, ये तो रही भविष्य की बात, मगर अब जिलावार यह जानते हैं कि कौन कहां से मंत्री की रेस में कितना आगे है। सबसे पहले राजधानी शिमला से शुरू करते हैं। शिमला और कांगड़ा दो ऐसे जिले हैं जहां से कांग्रेस को प्रचंड बहुमत मिला है। शिमला से आठ सीटों में से सात में कांग्रेस ने अपना झंडा लहराया है, तो वहीं कांगड़ा की बात करें तो यहां पर दस सीटें कांग्रेस ने जीती है। तो ऐसे में यदि शिमला की बात की जाए तो यहां पर दो मंत्री पद देना तय है, लेकिन यहां पर मंत्री पद के कई चाहवान हैं। सबसे पहले हॉलीलॉज की बात करें तो यहां एक मंत्री पद का जाना लगभग तय है और इस तरह की सूचना आ रही है कि बड़ा मंत्रालय हॉलीलॉज की झोली में आएगा। इसके कई कारण हैं। एक तो हॉलीलॉज को शांत करना और दूसरा लोगों के वीरभद्र सिंह से जुड़े सेंटिमेंट्स। मुख्यमंत्री सुक्खू भी कई बार विक्रमादित्य सिंह के नाम पर मुहर लगा चुके हैं, लेकिन पेंच अड़ रहा है मंत्रालय को लेकर। हॉलीलॉज इस समय पर जरूर बड़े मंत्रालयों की मांग कर रहा होगा और हाईकमान का भी अच्छा खासा आशीर्वाद विक्रमादित्य को मिलता हुआ दिख रहा है। खबरों के बाजार में यह बात है कि राहुल गांधी कह चुके हैं कि विक्रमादित्य सिंह जो भी मंत्रालय चाह रहे हैं उन्हें वह दिया जाए। तो ऐसे में अब सिर्फ एक ही मंत्री पद शिमला के लिए बचता है और इसमें रोहित ठाकुर रेस में आगे दिख रहे हैं। इसके भी कई कारण हैं। हालाँकि अनिरुद्ध भी सुक्खू के खासम खास है, मगर रोहित चार बार तो अनिरुद्ध तीन बार विधायक बन चुके हैं। तो ऐसे में वरिष्ठता और किसानों बागवानों के सेंटिमेंट्स रोहित ठाकुर के साथ जुड़े हुए हैं। ऐसे में रोहित ठाकुर और विक्रमादित्य सिंह को मंत्री पद मिलता हुआ दिख रहा है। अनिरुद्ध को क्या जिम्मेदारी दी जाती है यह भी देखने वाली बात होगी, क्योंकि उन्हें भी सरकार में किसी बड़े ओहदे पर बिठाया जाएगा, क्योंकि अनिरुद्ध हमेशा से ही सुक्खू की ढाल के तौर पर खड़े रहे हैं। यहां एक और नाम कुलदीप राठौर का भी रेस में आ रहा है, मगर राठौर और सुक्खू के बीच का आंकड़ा सबको जगजाहिर है। अब बात करते हैं कांगड़ा की। यहां भी समीकरण गजब के हैं। चौधरी चंद्र कुमार इस लिस्ट में सबसे आगे हैं, मगर उन्हें फिलहाल प्रोटेम स्पीकर बनाया गया है। ऐसे में प्रोटेम की जगह उन्हें स्थायी तौर पर भी स्पीकर नियुक्त किया जा सकता है।
यानी कि विधानसभा का अध्यक्ष नियुक्त किया जा सकता है। लेकिन फ़िलहाल मंत्री पद उनका तय माना जा रहा है। इसके बाद नंबर आता है सुधीर शर्मा का। इनका नाम मंत्री पद के लिए तय ही समझ लीजिए। इन्होंने विधायक दल की बैठक में खुद को डिप्टी सीएम बनाने की भी मांग उठाई थी, इस तरह की खबरें सामने आई थी। अब यहाँ पर दो नामों पर पेंच फंस रहा है, एक आशीष बुटेल और दूसरे आर एस बाली। हालाँकि आशीष बुटेल वरिष्ठता के आधार पर मंत्री पद की रेस में आगे हैं, मगर बाली केंद्रीय आला कमान के खासे नज़दीक है तो ऐसे में देखना यह होगा कि किसको यहाँ पर मंत्री पद की कुर्सी मिलेगी। अब अगर मंडी की बात करें तो यहाँ से किसी को भी शायद मंत्री पद ना मिले, या हो सकता है दे दिया जाए, क्योंकि यहाँ पर एकमात्र सीट कांग्रेस ने जीती है। तो हो सकता है कि ऐसे में मंडी को क्या पता विधायक से ही संतुष्ट रहना पड़े। यही हाल अब हमीरपुर और ऊना में भी दिखता हुआ नज़र आ रहा है। ऊना से हाईकमान ने मुकेश अग्निहोत्री को उप मुख्यमंत्री के तौर पर ज़िम्मेदारी दी है तो वहीं हमीरपुर से मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू चुने गए हैं। अब सुजानपुर विधायक राजेंद्र राणा भी मंत्री पद की पूरी उम्मीद में है, रेस में है, मगर हमीरपुर से मुख्यमंत्री का होना उनकी दावेदारी को कमज़ोर करता हुआ दिख रहा है। सिरमौर में हर्षवर्धन चौहान को मंत्री पद मिलना तय है, मगर सिरमौर से विनय कुमार भी अपनी दावेदारी ठोक रहे हैं। हर्षवर्धन और विनय में हर्षवर्धन की दावेदारी मज़बूत है, जिसके चलते विनय कुमार को शायद मंत्री पद न मिले। कुछ ऐसा ही हाल सोलन का भी है। यहाँ से पूर्व में मंत्री रहे धनीराम शांडिल को जैसे ही स्थिति डामाडोल लगी, वह फ़ौरन दिल्ली पहुँच गए और डिप्टी सीएम की दावेदारी ठोक डाली। तो ऐसे में डिप्टी सीएम मिले ना मिले, मंत्री पद मिलना उनको भी तय माना जा रहा है। उनकी सोनिया गांधी से करीबियाँ सबको जग ज़ाहिर है। रामकुमार चौधरी को शायद मंत्री पद के लिए इंतज़ार करना पड़े, मगर ऐसे में यदि विधानसभा स्पीकर धनीराम शांडिल को बनाया जाता है तो शायद रामकुमार की किस्मत भी चमक सकती है। अब किन्नौर से होते हुए कुल्लू और लाहौल स्पीति का रुख करते हैं। किन्नौर से जगत सिंह नेगी को मंत्री पद मिलना लगभग तय समझ सकते हैं और कुल्लू से सुंदर सिंह ठाकुर को भी मंत्री पद दिया जाना है। रवि ठाकुर को मंत्री पद मिले ना मिले, इस पर अभी संशय बना हुआ है। मंत्री के बदले मंत्री दिया जाता है लाहौल स्पीति को या नहीं, यह तो समय ही बताएगा। लेकिन जेपी नड्डा के गढ़ में सेंध लगाने वाले राजेश धर्माणी भी मंत्री पद की रेस में अच्छे खासे चले हुए हैं और सुक्खू से उनकी करीबियाँ कुछ ऐसा ही बयां कर रही है। जहाँ सुक्खू, वहाँ राजेश धर्माणी। खैर, यह कुछ समीकरण और सूत्रों के हवालों से प्राप्त जानकारी के आधार पर बनाई गई रिपोर्ट है और शायद 90 से पचानवे फ़ीसदी सही भी हो। देखते रहे Live Times TV, मैं मनोज ठाकुर, इस खास रिपोर्ट पर साथ दिया निशांत सूद ने।
गोयल मोटर्स विभिन्न पदों हेतु आवेदन पत्र आमंत्रित करता है, जिसके लिए अनुभवी व फ्रेशर्स सभी आवेदन कर सकते हैं। इंटरव्यू के लिए अभी नौ चार एक आठ शून्य तीन पाँच तीन सात दो पर कॉल करें या अपना बायोडाटा ईमेल करें H R at Goyal Motors dot com पर।